अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो ये है Chicken Keema Anda Ghotala, बहुत ही मज़ेदार बनता है। अच्छा, ये आप रमज़ान में सहरी में भी बना सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, एक कढ़ाई के अंदर तेल डाल दीजिए अपने हिसाब से, उसमें डाल दीजिए वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा, दो काली मिर्च, दो लौंग, एक तेज पत्ता और एक डंडी दालचीनी की। तेल के अंदर डाल दीजिए और ये जो गरम मसाले हैं तेल में तड़तड़ा जाने दीजिए। जब गरम मसाले तेल में तड़तड़ा जाए तो दो मीडियम साइज़ छुंदा प्याज यानी कि बारीक कटी हुई प्याज डाल दीजिए और इसे भी फ्राई कर लीजिए। तब तक फ्राई करना है जब तक सॉफ्ट नहीं हो जाती और हल्की सी कलर चेंज होना बस शुरू ही हो, वहाँ तक हमें फ्राई करना है। जब प्याज फ्राई हो जाए तो डेढ़ टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और इसे भी फास्ट आंच पर भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक कच्चेपन की खुशबू नहीं चले जाती अदरक लहसुन के पेस्ट की। जब भून जाए अदरक लहसुन का पेस्ट तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ दो टमाटरों को बारीक काट कर और इसे भी डालकर आप चाहें तो फास्ट आंच पर भून लीजिए। मैं क्या कर रही हूँ, स्लो से मीडियम आंच के दरमियान में रख रही हूँ कि टमाटर चिटके भी ना और अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो जाए और अच्छे से भून जाए और मशी हो जाए। बस तीन चार मिनट लगेगी। जब अच्छे ये देखिए सॉफ्ट हो गए हैं, आप देख सकते हैं, और अच्छे से भुना चुके हैं और एकदम नरम हो चुके हैं और मशी हो चुके हैं। तो अब चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच। अब इसमें मसाले डाल दीजिए, नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, या फिर मैं आधा छोटा चाय का चम्मच डाल रही हूँ, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर डाल दीजिए, एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच भरकर लाल मिर्ची का पाउडर, ये कश्मीरी है मेरा नॉन स्पाइसी, अगर आपका स्पाइसी हो तो कम डालिएगा। एक छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, इससे हल्का स्पाइस ज़्यादा बढ़ जाएगा, अगर आप ज़्यादा स्पाइस नहीं खाते हो तो तकरीबन आधा छोटा चाय का चम्मच डालिएगा। और एक छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर और आधा छोटा चाय का चम्मच चाट मसाला पाउडर। अब थोड़ा सा पानी का छींटा मार दीजिए, मैंने तकरीबन वन फोर्थ कप जितना डाला है, और इसे चला लीजिए। चूल्हा मीडियम कर दीजिए और इसे भून लीजिए। ये जो मसाले डाले हैं इन्हें भी तो भूनने पड़ेंगे ना, और अच्छे से भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक तेल नहीं छूट जाता इस कदर। अब जब तेल छूट जाए तो मैं चूल्हे को फास्ट आंच कर देती हूँ। और ये है ढाई सौ ग्राम धोया हुआ, चर्बी निकाला हुआ, धोया हुआ, नितारा हुआ, दस पंद्रह मिनट के लिए मैंने नितारने भी रख दिया था छन्नी के ऊपर, वो कीमा डाल देती हूँ मैं, चिकन का है। इसे डालकर मिक्स कर लीजिए और एक मिनट तक इसे भून लीजिए फास्ट आंच पर। और आप देखेंगे एक मिनट के बाद इस तरीके से तेल निकल आएगा। तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ वन फोर्थ कप पानी। इसे एक बार चला लीजिए और एक उबाल आ जाने दीजिए। जब एक उबाल आ जाता है थोड़ा सा कोतमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए और इसे ढक कर स्लो आंच पर तकरीबन दस पंद्रह मिनट तक पकने दीजिए।
चलिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं, चिकन गल चुकी है। मैंने यहाँ चूल्हा कर दिया बंद, एक बार चला लिया। अच्छा, मैंने यहाँ चूल्हा इसके लिए बंद किया क्योंकि मैं कुछ देर के बाद जब सर्व करने वाली हूँ तभी फ्रेशली अंडा डालूँगी। अब आप चाहें इसी समय कर रहे हो तो इसी समय प्रोसीजर स्टार्ट कर दीजिए। सबसे पहले तो चिकन के ये जो हमारा कीमा पका हुआ है इसे इस तरीके से एजेस पे रख दीजिए, चम्मच या स्पैचुला की मदद से चूल्हा चालू कर दीजिए और स्लो आंच कर दीजिए। स्लो से मीडियम के दरमियान रख सकते हैं और उसमें तेल डाल दीजिए। उसके बाद यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्चियाँ डाली है। अब आप चाहें तो दो डालें, आप चाहें तो कम डालें, आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं और इसे फ्राई होने दीजिए। आप देखेंगे कि इस तरीके से जो जो हमारे कीमे में तेल था ना वो भी छूटने लगेगा और वो भी हमने जो फ्रेशली तेल डाला है उसमें मिक्स होता जाएगा। और आप देख सकते हैं हरी मिर्चियाँ भी फ्राई हो रही है। थोड़ा सा फ्लेवर इस कदर आ जाए आप देख सकते हैं। तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो से मीडियम आंच के दरमियान और तीन अंडे सेपरेटली फोड़कर एक प्याले में डालें और फिर एक एक करके हमारी ये पतीली के अंदर डालते जाएं। एक साथ आप नहीं डालें क्योंकि क्या होता है ना कभी कभी अंडे ख़राब भी निकलते हैं तो खोटा खोटा आपकी ये डिश ख़राब हो जाएगी। और डायरेक्टली पतीली में मत डालिएगा, पहले बाउल में निकाल के फिर डालिएगा इसमें। अब नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार। मैं थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल देती हूँ। चूल्हा मैंने किया मीडियम आंच, हल्का सा वो पकने लगे नीचे से तो थोड़ा सा इस तरीके से इस कदर ये जो हमारी स्पेचुला है उससे मैश करते जाइए, ऐसे बार बार इसे मिक्स करते जाइए। अब आप इस तरीके से मिक्स करते जाएंगे तो आप देखेंगे कि अंडा फॉर्म होते जा रहा है ना, एक लिक्विड से सॉलिड फॉर्म में आता जा रहा है। तो आप देखेंगे कि इस कदर जब हल्का हल्का अंडा अच्छा फॉर्म होने लगे तो फिर बेशक मिक्स कर लीजिए हमारे चिकन के साथ इस तरीके से। नमक अगर कम लगे तो नमक आप एडजस्ट कर सकते हैं, लेकिन इसमें बार बार चलाते रहिएगा। अभी फ़िलहाल चूल्हा मीडियम आंच पर है। आप थोड़ा सा लगे कि अंडा पक गया तो चूल्हे को करके स्लो आंच ढक कर एक दो मिनट आप ढक कर पकने रख सकते हैं। थोड़ा सा मैं कोथमीर यानी कि हरा धनिया डालकर स्लो आंच करके ढक के रख रही हूँ। चलिए दो मिनट हो चुके हैं और तेल छूटने लगा तो बस यहीं तक ही चूल्हे को कर दीजिए बंद। और ये बन गया हमारा कीमा anda ghotala, बढ़िया सा मज़ेदार से सर्व करने के लिए। आप चाहें तो इसे रोटी पराठा फुल्का बटर नान किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे इनमें से कुछ की recipe लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहां चेक कर लीजिएगा। अब हमारे chicken keema anda ghotala को एक बाउल में निकालें, सर्विंग बाउल में, और इसके ऊपर थोड़ी सी हरा धनिया यानी कि कोथमीर हरा धनिया डालें बारीक कटी हुई। मैं तो नींबू भी साइड पर रख रही हूँ, जिसे नींबू चाहिए वो निचोड़ सकता है, और गर्मा गर्म सर्व कीजिए। आप चाहें तो पिछले दिन का कीमा रखा है उसका भी आप anda ghotala बना सकते हैं। अच्छा, ये जो recipe है ये चटपटी और हल्की स्पाइसी रहती है, लेकिन अगर आपको स्पाइसी ज़्यादा नहीं चाहिए तो आप क्या कीजिए ना, हरी मिर्चियाँ आधी ही बारीक काट कर डालिएगा, लाल मिर्ची अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, और जो गरम मसाला है ना वो आप तकरीबन नाम का डालिएगा, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच।
तो है ना मज़ेदार recipe आज की। अगर आज की recipe अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक। और फिर हाँ, जल्द से जल्द हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। Until then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।